तो एक और कॉन्सेप्ट हम डिस्कस करने जा रहे हैं। फंडामेंटल सेशन में हमारी जो टेन आर के लेक्चर हो चुके हैं, उसके अगली जो सेशन है उसको हम डिस्कस करने जा रहे हैं सर। तो आज मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट सिखाने जा रहा हूं इन्वेंटोरी से रिलेटेड। Inventory valuation में बहुत सारी चीजें होती हैं, तो आज मैं आपके साथ में एक डिस्कशन करने जा रहा हूं स्टॉक से रिलेटेड कॉन्सेप्ट, जिसको आप बहुत ध्यान से समझेंगे, जो कि आपके इंटायर सिलेबस में क्या है आपको जरूरत पड़ने वाली। तो सबसे पहले मैं आपसे पूछूं स्टॉक क्या है basically? It's asset, it's expenditure, it's income और it's liability. ये तो सभी आप जानते हैं कि सर अगर स्टॉक अगर ओपनिंग है तो ओपनिंग स्टॉक तो बेसिकली एक्सपेंसेस साइड लिखा जाता है। आप बचपन से ट्रेडिंग पी एंड एल अकाउंट बना रहे हैं तो ओपनिंग स्टॉक आपने लिखा होगा, और क्लोजिंग स्टॉक जो है वो आप एसेट्स में लिखते हैं, और एज वेल एज आप जब आप आपका प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाते थे ट्रेडिंग अकाउंट, उसको आप कहां लिखते थे सर? पी एंड एल के क्रेडिट साइड में या ट्रेडिंग अकाउंट के क्रेडिट साइड में। ये बचपन से आप लोग पढ़ते आ रहे हैं, इसमें कोई नई बात तो नहीं होगी, सबको पता होगा सर, हाँ ये श्योर है। लेकिन जब आप इंटरनेशनल प्रोफेशन पढ़ते हैं तो वो आपके बहुत सारे टेक्निकल एस्पेक्ट को क्या करते हैं, चेक करते हैं कि अगर आपसे स्टॉक के वैल्यूएशन में, स्टॉक के वैल्यूएशन में किसी प्रकार का कोई एरर हो गया है, किसका? स्टॉक वैल्यूएशन का एरर, तो मुझे बताइए स्टॉक वैल्यूएशन अगर एरर है तो इसके कारण कितने किन किन फाइनेंशियल स्टेटमेंट पर अफेक्ट होता है। मैं आपसे दो तीन क्वेश्चन पूछ रहा हूं, क्या अफेक्ट पड़ता है ऑर्गेनाइजेशन के फाइनेंशियल हेल्थ पर या फाइनेंशियल एलिमेंट पर, या फाइनेंशियल स्टेटमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो आप में से अगर कुछ स्टूडेंट ये बता पाए कि सर फाइनेंशियल स्टेटमेंट में अगर हम स्टॉक में किसी प्रकार का कोई एरर कर देते हैं तो क्या इंपैक्ट पड़ता है। ये पर्सपेक्टिव आपको बहुत अच्छे से पता होना चाहिए डे वन से स्टॉक का, और कहां कहां इसका पूरे इंटायर। मैं अब आपसे तीन चार चीजों में पूछता हूं, अगर मैंने अपने फाइनेंशियल स्टॉक को अंडर वैल्यू कर लिया तो मेरा वर्किंग कैपिटल पे क्या इंपैक्ट पड़ेगा? सबसे पहला क्वेश्चन तो मेरा यही होता। मेरी कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड पे क्या इंपैक्ट पड़ेगा, मेरी करंट असेट्स पे क्या इंपैक्ट पड़ेगा? सारा एनालिसिस आज कर लेंगे हम। आज के बाद आपको स्टॉक से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए। मेरे करंट रेशो पे क्या इंपैक्ट पड़ेगा? Working capital, cost of goods sold, current assets, current ratio, और कहीं भी इसका इफेक्ट पड़ता है क्या? तो अभी हमने चार सेगमेंट लिख दिए बिल्कुल सरल भाषा में समझने के लिए कि अगर मैंने किसी कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट में स्टॉक को अंडर वैल्यूड कर लिया तो उसका इंपैक्ट क्या, कहां कहां पड़ेगा। आज के बाद आपको ये प्रॉब्लम नहीं फेस करनी पड़ेगी। और कंपनी के ईपीएस पे क्या इंपैक्ट पड़ेगा, हम और एडवांस लेवल भी चले जाएंगे, सारी चीज आज ही कर लेंगे। अगर आपने कंपनी के स्टॉक को अंडर वैल्यूड किया है तो सर सबसे पहले आपको अपने आप से दो क्वेश्चन पूछने। सर स्टॉक का जो अंडर वैल्यूड है वो ओपनिंग स्टॉक में है या क्लोजिंग में, ये पूछोगे आप कि हाँ सर, कि हमारा जो इफेक्ट है वो हमने कौन से स्टॉक में मिस्टेक करी है, ये आपको सबसे पहले क्वेश्चन पूछना है। तो जैसे आपने अपने आप से ये क्वेश्चन पूछा कि यार ओपनिंग है या क्लोजिंग है, लेट से मैं अभी बात कर रहा हूं क्लोजिंग की, तो क्लोजिंग एक तो बैलेंस शीट में आता है और बैलेंस शीट में एक आता है करंट एसेट्स में। तो अभी हम अगर केवल बैलेंस शीट को लेकर चलें तो इसका मतलब अगर हमने अपनी टेन थाउजेंड की गुड्स को अंडर वैल्यूड करके लेट से वन थाउजेंड लिख लिया, बाई मिस्टेक एक जीरो हमसे लग गया, ये अंडर वैल्यूड। तो मुझे बताइए इन पांचों में से अगर आपसे पूछा जाए तो किस पर इफेक्ट नहीं पड़ेगा, आप क्या बताएंगे? आपसे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन एग्जामिनर ने पूछा कि कौन सी बैलेंस शीट की आइटम इसमें से नहीं है। सबसे पहले तो आपको ये पहचानना कि इसमें से बैलेंस शीट की आइटम कौन सी नहीं है जिसका बैलेंस शीट से कोई लेना देना नहीं। तो आपका आंसर होगा sir cost of goods sold, COGS is just a profit and loss account. तो अल्टीमेटली आपने अपने स्टॉक का अंडर वैल्यूड किया, तो इसका मतलब सबसे पहले आपने अपनी करंट एसेट्स को क्या किया है, अंडर वैल्यूड किया। तो ये आपके दिमाग में ये बात सबको क्लियर कि हाँ सर बैलेंस शीट में हमने टेन थाउजेंड लिखना था, हमने वन थाउजेंड लिखा, तो हमने हमारी करंट एसेट्स को अंडर वैल्यूड किया। उसके बाद हमारे दिमाग में एक चीज आना चाहिए कि वर्किंग कैपिटल का फॉर्मूला हमको पता होना चाहिए, current assets less current liability.
बिल्कुल ठीक बोला सर आपने, current assets minus current liability. इसका मतलब अगर मेरी करंट एसेट्स फिफ्टीन थाउजेंड थी और मेरी करंट लाइबिलिटी अगर फाइव थाउजेंड थी तो मेरी वर्किंग कैपिटल दस हजार है। ये बात आपको समझ में आ गई। तो अगर मैं अपनी असेट को कम लिख लूंगा तो मेरी वर्किंग कैपिटल भी क्या हो जाएगी? आप मुझे बताइए, अंडर वैल्यूड या ओवर वैल्यूड? मैं आपसे पूछते जा रहा हूं, आपको आंसर देना है। तो सर अगर हम हमारे क्लोजिंग स्टॉक को अंडर वैल्यूड कर लेते हैं तो हमारी वर्किंग कैपिटल भी क्या हो जाती है? अंडर वैल्यूड हो जाती है। तो सर यहां पर भी लिख दो आप, फॉर्मूला हटा देते हैं। तो सर ये भी क्या हो जाती है? अंडर वैल्यूड। कौन सी सिचुएशन में? अगर हमने हमारे क्लोजिंग स्टॉक को अंडर वैल्यू किया तो वर्किंग कैपिटल भी अंडर वैल्यूड हो गई, करंट एसेट्स भी अंडर वैल्यूड हो गई। अब मैं आपसे अगला क्वेश्चन पूछता हूं कि आपके करंट रेशियो पे इसका क्या इफेक्ट पड़ना चाहिए, क्योंकि ये भी इंपॉर्टेंट है रेशियो एनालिसिस। आप किसी कंपनी की लिक्विडिटी को चेक कर रहे हैं तो अल्टीमेटली अगर आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए sir, current asset current ratio का फॉर्मूला आपने कभी पढ़ा हो या सुना हो, is equal to current assets divided by current liability. तो जब कभी भी आप ऐसे जिंदगी में कंफ्यूज हो तो अब आपको तो नहीं समझ में आ रहा कि sir current ratio under valued होगा या ओवर वैल्यूड, तो आप फिगर रख के देखो कि मैंने क्या किया, एक फिगर रख लिया यहाँ पे टेन थाउजेंड करंट एसेट्स और मेरी ये फाइव थाउजेंड, या इसको हम ट्वेंटी थाउजेंड कर देते, तो मेरा करंट रेशियो क्या आता है, twenty thousand divided by five thousand, four आता है। अब मैं यहां पर अगर इसको अंडर वैल्यूड कर देता हूं, मतलब एक करंट एसेट्स को अंडर वैल्यूड कर लेता हूं तो ये भी कम हो जाएगा ना। मैंने इसको इलेवन थाउजेंड कर दिया, तो फिर मैं यहां पर करूं तो सर अगर हम हमारी क्लोजिंग स्टॉक को अंडर वैल्यूड करते हैं तो ये भी क्या हो जाता है, अंडर वैल्यूड। बात समझ में आ गई बैलेंस शीट की कि ये भी डिक्रीज हो जाएगा। कितनों को ये सारा का सारा स्ट्रीम लाइन समझ में आ गई कि sir closing stock is a very important. Closing stock के कारण एक ऑर्गेनाइजेशन अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट को मैनिपुलेट कर लेता है। वर्किंग कैपिटल अंडर वैल्यूड हो गई सर, करंट एसेट्स अंडर वैल्यूड हो गई और करंट एसेट्स अंडर वैल्यूड हो गई तो करंट रेशियो, अब ईपीएस के ऊपर क्या इफेक्ट पड़ेगा ये भी सोचना है। तो अब ईपीएस का सीधा रिलेशन किससे होता है? Earning per share. Earning, earning कौन सी आइटम है? बैलेंस शीट की आइटम है या पी एंड एल की आइटम है? तो ऑब्वियसली बात है सर ये प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट की आइटम है। तो अब हम कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड के ऊपर सोचें कि आपने अपनी एक एसेट्स को कह लें या एक इनकम साइड को, क्योंकि क्लोजिंग स्टॉक इनकम साइड आता है, उसको अंडर कर रखा है। अब इसको हम पूरे एग्जांपल से समझाएँगे, ऐसे नहीं, बिल्कुल बेसिक से, कि आपके पास गुड्स था नाइन्टी थाउजेंड का, आपने इसको सोल्ड कर दिया फोर्टी परसेंट, तो सर नाइन्टी थाउजेंड का फोर्टी परसेंट, ये थर्टी सिक्स थाउजेंड क्या है? कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड है ना। लेट से आपकी ये परचेस थी, बात समझ में आ गई कि सर हमने नाइन्टी थाउजेंड की गुड्स परचेस किया था, थर्टी सिक्स थाउजेंड का सोल्ड कर दिया, तो रिमेनिंग कितना है? तो रिमेनिंग हमने लिखा ninety minus thirty six, fifty four. तो अगर मैं इसको अंडर वैल्यूड कर लूँ, मतलब लेट से मैंने ऐसा माना कि रिमेनिंग फिफ्टी बचा हुआ है, तो कहीं ना कहीं अब मैं परचेस में से पचास बचा रहा हूँ, तो इसका मतलब मैं अपने कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड को कितना मान रहा हूँ? तो मुझे बताइए, मैंने अगर अपने स्टॉक को अंडर वैल्यूड किया है तो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड को क्या किया, ओवर के अंडर? आप बताइए सभी लोग जो ध्यान से सुन रहे हैं कि अगर मेरा क्लोजिंग स्टॉक अंडर वैल्यूड है तो मेरा cost of goods sold over valued, और अगर cost of goods sold is a expenses और is a income, cost of goods sold is a expenses, तो सर एक्सपेंसेस अगर ओवर वैल्यूड है तो इसका मतलब आपने अपने प्रॉफिट को क्या कर रखा, अंडर वैल्यूड कर रखा। ये बात समझ में आ गई? तो सर हमने यहाँ पर कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड को क्या कर रखा होगा, ओवर वैल्यूड। बात समझ में आ गई? तो अब अगला कॉन्सेप्ट आता सर ईपीएस के ऊपर, अगला कॉन्सेप्ट आता ईपीएस। अब ईपीएस का फॉर्मूला क्या है, सिंपल सी अगर बात करें, अर्निंग पर शेयर अगर अपने को निकालना हो तो प्रॉफिट अभी सिंपल वाला लिख लेते, profit divided by number of share, ऐसा मान के चल लेते।
तो लेट से मेरा प्रॉफिट फिफ्टी थाउजेंड था और मैंने पांच हजार शेयर होल्डर थे, तो मेरा ईपीएस कितना आता? टेन आता, टेन रुपीज पर शेयर। लेकिन मैं तो अंडर वैल्यूड कर चुका हूं। लेट से मैंने अपना प्रॉफिट अंडर वैल्यूड करके रखा है, फोर्टी थाउजेंड लिखा हुआ, नंबर ऑफ शेयर में तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, तो forty thousand divided by five, तो अल्टीमेटली मैं अपने ईपीएस को भी क्या कर रहा हूं, अंडर। क्या आज के बाद आप ये सारे इंपैक्ट भूलेंगे? कोई भी चीज बिना लॉजिक के सॉल्व नहीं हो सकती फाइनेंशियल accounting में, रिपोर्टिंग में। मतलब सोचिए कि आपने आज तक कभी ऐसा, क्या आप में से कितनों ने ऐसा सोचा था कि सर अच्छा एक स्टॉक के कारण पांच इफेक्ट फर्क पड़ते हैं? आप देख रहे हैं कि एक गलती पूरे फाइनेंशियल स्टेटमेंट के एनालिसिस को ही क्या कर देती है, कंप्लीटली चेंज कर लेती कि एक गलती आपकी वर्किंग कैपिटल, आपके कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड, आपके प्रॉफिट, आपकी करंट एसेट्स, आपका करंट रेशो और भी सारी चीजों के ऊपर इफेक्ट पड़ता है। लेकिन मैंने आपको ब्रॉडली समझाया सिंपल भाषा में। दर्शन, हाँ, स्टॉक को हम एवरेज स्टॉक ले सकते हैं। यहां भी हम ये नहीं सीख रहे कि हम क्लोजिंग स्टॉक को कैसे वैल्यूएट करें, हम तो ये बोल रहे हैं कि अगर हमारे पास कोई स्टॉक है और उस स्टॉक में अगर हमसे कोई गलती हो जाए तो उस गलती का एनालिसिस हमें पता तो हो कहां पर पड़ता है। यही तो एनालिसिस है, यही एग्जाम है international. International exam P and L बनाने की, बैलेंस शीट बनाने की नहीं है बेटा। तो सर अब आप जरा उल्टा बताइए कि स्टॉक को अगर ओवर वैल्यूड कर लिया जाए तो, तो सर क्या फर्क पड़ेगा उससे? अब हम यहां पर ये सिचुएशन थी अंडर वैल्यूड की, तो हम यहीं से इसको करते हैं कॉपी और यहीं से इसको करते हैं पेस्ट। अब यहां पर अंडर की जगह हम उसको ओवर वैल्यूड लिख लेते हैं सर। चलो, तो वर्किंग कैपिटल क्या हो जाएगी बेटा? अपोजिट इफेक्ट आपको पता है कि अगर स्टॉक ओवर वैल्यूड है तो वर्किंग वैल्यूड क्या हो जाएगी? हम्म, वर्किंग कैपिटल भी ओवर वैल्यूड हो जाएगी। और स्टॉक ज्यादा लिखा है तो सीओजीएस क्या हो जाएगा? अंडर वैल्यूड हो जाएगा। और करंट स्टॉक क्या हो जाएगी? करंट एसेट्स ओवर वैल्यूड हो जाएगा। Current ratio over, EPS over value. और सर यहां पे प्रॉफिट भी लिख दो ना आप सीधे।
तो यहाँ पर आप इसको लिख दिए ओवर। बताइए, आज के बाद इस लेक्चर को सुनने के बाद कुछ भी आपसे पूछ लिया जाए, खत्म हो गया आपका स्टॉक का सारा इफेक्ट आपको आ गया। आगे बेटा, कितने लोग पूरे कॉन्फिडेंट हो गए कि सर हाँ बहुत बढ़िया था, सबको सही हो गया। पूरी तरीके से समझने वाले हैंड रेस करते कि सर आपने बिल्कुल माइन्यूटली चीजों को समझा दिया। बेटा ऐसे क्वेश्चन आपसे इंटरव्यू में भी पूछते हैं, आप सोचिए कि आपके करियर डेवलपमेंट हो रहा है, इंटरव्यू में आपसे पूछिएगा कुछ भी, स्टॉक का इंपैक्ट, वर्किंग कैपिटल, या आपको जैसे बड़ी बड़ी मल्टीनेशनल कंपनीज होती है टॉप कॉर्पोरेट प्रोफाइल पे ऐसे हायर नहीं करती, रिटन टेस्ट होते हैं वहाँ पे, वहाँ पे ओरल टेस्ट नहीं होते। हम तो प्लेसमेंट कराते हैं, हमें पता है ना। तो रिटन टेस्ट में आपको ऐसी सिचुएशन दे दी जाती है, आप इसको करके दिखाइए। तो अगर आपने पढ़ा हुआ होगा तो कुछ आप दिमाग लगा लोगे, नहीं पढ़ा होगा तो आप सोचते रहेंगे रिटन टेस्ट में फेल हो जाए। बिग फोर में तो रिटन टेस्ट के बगैर काम ही नहीं होता, ध्यान रखना। जो बड़ी बड़ी बिग फोर हैं, बिग सिक्स हैं, ग्रैंट थॉर्टन है, या यहाँ पर आप अगर फाइनेंस प्रोफाइल पर जा रहे हैं, आप यूएस gaap की प्रोफाइल पे जा रहे हैं, तो वो आपकी जनरल एंट्री से लेकर हर वो चीज को माइन्यूटली चेक करते हैं। और अगर आपका नॉलेज साउंड है तो मैं बार बार आपसे बोल रहा हूं कि आईएफआरएस आपकी लाइफ को चेंज करने वाला है। आईएफआरएस और यूएस gaap, क्योंकि आप सीपीए में भी पढ़ते हैं, 360 टर्न अराउंड, जो आप लाख डेढ़ लाख रुपए की सैलरी के लिए स्ट्रगल करते हैं वो तो आप छोड़ दोगे, यार यार नहीं चाहिए, एक डेढ़ लाख सैलरी में क्या होगा। एक्सपीरियंस पर्सन को अच्छे पैकेजेस मिलते हैं अगर नॉलेज आपने अपना अपडेट किया। तो चलिए सर, अब हम इस पे बात नहीं करते हैं, अभी हम अगले सेगमेंट पे आते हैं। तो अब आपसे एक क्वेश्चन हम पूछेंगे, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन पूछेंगे। कई बच्चे इसमें स्ट्रगल करते हैं इसीलिए स्टॉक से रिलेटेड। स्टॉक को आप कई बार फिजिकल काउंट करते हैं। अब आपसे को यह पता होना चाहिए कि जब बैलेंस शीट बनाई जाती है, बैलेंस शीट हमेशा एज ऑन बनाई जाती है, एक पर्टिकुलर डेट पर बनाई जाती है। ये सबको पता है ना? हाँ सर, बैलेंस शीट एक डेट पे बनाई जाती है जिसका नाम क्या है, थर्टी फर्स्ट दिसंबर के ऊपर बनाई जाती है, या इंडिया में अगर आप ये और कहीं जा रहे हैं तो थर्टी फर्स्ट मार्च को आपकी बैलेंस शीट डेट होती है जनरली। तो उस डेट पर ही आपके पास जो स्टॉक पड़ा हो वो बैलेंस शीट में आता है।
ठीक है सर, वो हमारा बैलेंस शीट में वो स्टॉक आ जाता है, बात हम समझ गए। अगर मान के चलो उस दिन आप फिजिकल काउंट नहीं कर पाए, आपका जो चार्टर्ड अकाउंटेंट था या जो आपका ऑडिटर था उस दिन नहीं आया चेक करने के लिए, उसकी तबीयत नहीं ठीक थी, बोले यार हम तो पंद्रह जनवरी को आए, फिफ्टींथ जनवरी 2024 को आए, लेकिन आपको तो स्टॉक चाहिए थर्टी फर्स्ट दिसंबर का। उसने स्टॉक काउंट कर लिया फिफ्टीन जनवरी ट्वेंटी फोर का। अब मैं आपसे कुछ क्वेश्चन पूछने जा रहा हूं। थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2023 और फिफ्टींथ जनवरी 2024 में कितने दिन का गैप है सर? पंद्रह दिन के गैप। आप क्या यहां का स्टॉक फिजिकल काउंट करके फिजिकल काउंट करते हो, क्या 2023 की बैलेंस शीट बनाकर बनाते समय आप 15 जनवरी 2024 का फिजिकल स्टॉक लिख सकते हो, यस और नो? मेरा आपसे एक ही क्वेश्चन, एक लॉजिकल क्वेश्चन मैं आपसे पूछने जा रहा हूं। नहीं लिख सकते सर। क्यों नहीं? क्योंकि सर आप खुद ही तो बोल रहे हो कि एज ऑन हमें तो स्टॉक चाहिए थर्टी फर्स्ट दिसंबर का, आपने तो यहां पे काउंट किया, तो इन बिटवीन क्या हुआ होगा बताओ, वो भी लिखो, इन बिटवीन क्या हुआ होगा दिसंबर 2023 से 15 जनवरी 2024 के बीच में कुछ घटना घटी होगी कि नहीं उस ऑर्गेनाइजेशन में, क्या घटी होगी बताओ, ये बताइए सर। दो चीजें हुई होगी, या तो सेल्स हो गया होगा या परचेस हो गया होगा, या ये कहें कि सर आउट या इन, कुछ माल आया हो सकता है और कुछ माल आउट हो सकता है, यही सारी चीजें हो सकती हैं, इसके अलावा और कुछ भी नहीं हुआ होगा, यही चीजें होंगी। तो हम क्या 2024 से रिवर्स कैलकुलेशन करके 2023 पे जा सकते हैं कि नहीं जा सकते? मैं आपसे पूछना चाह रहा हूं। रिवर्स मतलब इस घटना को एलिमिनेट कर दिया जाए, इस घटना को एलिमिनेट कर दिया जाए 2023 के स्टॉक में कि 2024 के स्टॉक में? सर ऑब्वियसली बात है 2024 के स्टॉक में अगर इस 15 डे में जो भी हुआ है उसको एलिमिनेट कर दिया जाए, उसको बाहर कर दिया जाए, तो हम 2023 के स्टॉक पर पहुंच जाएंगे। ये कितनों को ये बात समझ में आ गई कि हाँ सर आपने बिल्कुल सही बात कही है कि अगर हम इस दिन की को एलिमिनेट कर दें तो मैं अब आपसे दो तीन क्वेश्चन पूछता हूं। अब मैं बनाता हूं एग्जाम्पल सिचुएशन के बाद कि हमने स्टॉक काउंट किया फिफ्टींथ जनवरी 2024, हमें चाहिए था थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2023। सीपीए वाले स्टूडेंट इस सेशन को बहुत सीरियसली लीजिए। जब आपका फार शुरू होगा उसके पहले ही आपका 50 से 60% फार आपका ये फंडामेंटल में क्लियर हो जाएगा। अभी हमारा audit चल रहा है तो आपको audit में भी बहुत ज्यादा बेनिफिट मिलने वाला है। इसलिए मैं यूएससीपी स्टूडेंट को बोलता हूँ कि आप मेरी संडे सैटरडे की क्लास मिस मत करना, audit करते समय काम आएँगे लेक्चर आपके। तो सर लेट से हमने 15 जनवरी को स्टॉक काउंट किया, वहाँ पर उसका वैल्यूएशन कैलकुलेट किया 250, और हमने हमारे एक अकाउंटेंट से पूछा कि आप यार हमको परचेज बिल लाके दिखाओ जरा। तो उसने बताया, बोले क्या, बोले हम परचेज बिल देखेंगे कि in between first January to 15 जनवरी कितनी परचेस हुई हमें बताओ। तो उसने बोला बहुत सिंपल है, 5 ही बिल आए और सारे बिल दस दस हजार के फिफ्टी फिफ्टी थाउजेंड है। हमने बोला ठीक है। अब हमने सेल्स डिपार्टमेंट के एक पर्सन बोले यार सेल्स के बिल भी लेकर आओ। बोले बहुत आसान काम है, बोले फर्स्ट जनवरी से लेकर फिफ्टींथ जनवरी तक जो भी सेल काउंट हुई है सर वो तो बहुत कम सेल हुई है, मात्र वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड की हुई है। अब ये सेल इनवॉइस है और हमने पिछले पास्ट एनालिसिस करके कंपनी के प्रॉफिट का पता किया कि कंपनी का जो प्रॉफिट है वो जीपी जो है वो ट्वेंटी परसेंट ऑन सेल है। ये डेटा हमको पता चल गया बीइंग ऑडिटर। अब हमने अपना दिमाग लगाकर कैलकुलेट करके यहाँ के स्टॉक पे पहुँचना आपको मौका दिया है बताने के लिए। अगर आपने बता दिया तो बेसिक अंडरस्टैंडिंग आप में है, इ-, इतना आपने अगर पार कर लिया तो कुछ समझदार तो आप हो। चलिए बताइए जरा, थर्टी फर्स्ट सभी लोग बताएँगे। तो बहुत सिंपल सा गणित था सर। आप फिजिकल स्टॉक काउंट कर कर आए हो 250, तो 250 में ये 50,000 की परचेज भी जुड़ी होगी ना, क्योंकि ये तो इस दिन हुई थी। ये माल हमारे पास यहाँ पर नहीं होगा जो कि इसमें एडेड है, तो हम इसको क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। तो हमने इक्वल टू दबाया, अभी हम दबाएँगे, यहाँ लिख देते हैं कि सर हमको यहाँ के स्टॉक पे पहुँचना है, तो ये वाली परचेज को एलिमिनेट करना है क्योंकि ये यहाँ पर जुड़ी हुई है, तो हम इसमें से लेस कर देते हैं। तो लेस लिख दो सर, माइनस फिफ्टी थाउजेंड। अब सर ये जो गुड्स आपने सेल कर दिया ये आपके पास कब पड़ा होगा, इस डेट पर पड़ा होगा, तो इसको हमको ऐड करना, लेकिन हम सीधे ऐड नहीं कर सकते इसको, क्योंकि ये तो सर कॉस्ट पे नहीं है ना, हम प्रॉफिट स्टॉक के अंदर प्रॉफिट थोड़ी जोड़ कर रखते हैं, ये तो सबको समझ में आ गया होगा। तो 120 का 20% कितना होता है, पहले तो वो निकाला हमने, तो वो होता है 24,000। तो 96 का जो स्टॉक है हम यहाँ पर क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। क्यों सर? क्योंकि हमने तो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड को पता करना, this is your cost of goods sold. तो बात समझ में आई? तो सर जब इसको प्लस माइनस किया तो क्या आता है, two lakh fifty thousand minus fifty thousand plus ninety six thousand, two ninety six is your closing stock on thirty first December. बात समझ में आ गई? कितने स्टूडेंट का आंसर सही था? कितने स्टूडेंट क्लास में सही थे? They should raise their hand. चलिए कुछ बच्चों को समझ में आ रहा है, सबको ही समझ में आना चाहिए यार, इससे सरल भाषा में दुनिया में कौन समझा रहा है यार। कोई वीडियो भेज देना मेरे मेल पे अगर समझा रहा हो इंडिया में, इंटरनेशनल कोर्स में, डोमेस्टिक में तो समझा रहे हैं क्योंकि वहाँ पे भी सीए ही पढ़ा रहे होते हैं ना। तो ये हमने यहाँ पर सर क्या कर लिया है, कैलकुलेट कर लिया। अब कई बच्चे पूछे सर 96 कैसे आया? बेटा 120 थी, 120 का 20% निकालो, सेल के अंदर प्रॉफिट जुड़ा होता है, तो 120 माइनस 24 किया 96 आ गया, हमने प्लस कर दिया। तो सर ये Inventory Valuation बड़ा इंपॉर्टेंट चीज है। स्टॉक मतलब आपको स्टॉक के बारे में बहुत अच्छे से नॉलेज होना चाहिए। तो आप में से सभी को समझ में आ गया होगा कि सर अगर डिफरेंट डेट पर वैल्यूएशन किया जाता है तो हम बैलेंस शीट डेट पर क्या है, स्टॉक की सही वैल्यू को कैलकुलेट कर सकते हैं। हम्म, बात समझ में आ गई सभी को? तो सर क्या हम यहाँ पर ऐड लिखें या माइनस लिखें? बेटा रटनाफिकेशन नहीं होगा ना, रट्टाफिकेशन थोड़ी करोगे आप कि सर ने सेल क्यों ऐड कर दी, परचेस क्यों, आपको तो ये देना कि आपने उस ट्रांजेक्शन को एलिमिनेट कर दिया। अब मैं आपसे एक और क्वेश्चन पूछता हूँ कि चलिए हमें स्टॉक का वैल्यूएशन करना था थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2023, हमारे जो ऑडिटर साहब का फोन आया कि यार थर्टी फर्स्ट दिसंबर को तो हम तो जा रहे हैं गोवा, उस दिन हम बढ़िया गोवा के बीच पे बियर पियेंगे और बिल्कुल एंजॉय करेंगे न्यू ईयर को, पूरा हमारा प्लान है। अब आपको आपका audit कराना है तो हम स्टॉक का वैल्यूएशन करेंगे पच्चीस नहीं ट्वेंटी दिसंबर को, कि क्रिसमस भी तो हमने मनानी है ना, हम इस दिन कर लेंगे, क्या दिक्कत है। आपके सीए साहब ने आपको फोन करके बोल दिया कि यार हम तो ट्वेंटी दिसंबर को स्टॉक का वैल्यूएशन करेंगे, क्या इस ट्वेंटी दिसंबर के फिजिकल स्टॉक को काउंट करके वो ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री के स्टॉक के ऊपर पहुँच सकते हैं या नो? अगला क्वेश्चन मेरा आपसे कि क्या करना पड़ेगा उनको? सर उनको कुछ नहीं करना पड़ेगा, उनको ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर से थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक के सेल या कह लीजिए इन और आउट को, इन और आउट ट्रांजेक्शन का इफेक्ट देना पड़ेगा। वो बोलेंगे कि 20 दिसंबर को जो अपने पास फिजिकल पड़ा था उसके अंदर 21 दिसंबर से लेके 31 दिसंबर तक, 21 दिसंबर से 31 दिसंबर तक जो भी गुड्स बाय किया है उसको प्लस कर देंगे, क्योंकि वो 31 दिसंबर पे पड़ा है, क्योंकि वो 31 दिसंबर तक आएगा। और 21 दिसंबर से लेकर जो भी इस दिन लिया था, इस दिन जो सेल किया है तो सेल नहीं, कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड को क्या कर देंगे, लेस कर देंगे। तो इस तरीके से हम physical stock on thirty first December पर पहुँच जाएँगे। बात समझ में आ गई है? तो जो भी गुड्स बाय किया है, कितनों को ये पूरा का पूरा लेक्चर सर बिल्कुल टंच वे में समझ में आ गया कि हाँ सर बिल्कुल एकदम कहीं भी मिस्टेक की गुंजाइश नहीं होनी चाहिए। कंसंट्रेशन अगर आपका पीक पे है तो ये पूरा लेक्चर आपको, goods buy means we are purchasing, वो बाय वाला टाटा बाय वाला नहीं, नहीं है। तो अगला क्वेश्चन अब आपसे और पूछा जाएगा, अब और टेक्निकल, अभी हम टेक्निकल एनालिसिस पे जा रहे हैं। अगले अगले सोचिए स्टॉक के ऊपर ही लेक्चर 45 मिनट हो गया, अभी और आएगा स्टॉक। अब एक होता है कंसाइनर और एक होता है कंसाइनी गुड्स। इसको हम एक डायग्राम बना के समझेंगे, एक चित्रकला बनाएँगे हम।
ये आपका दिल्ली में एक फैक्ट्री है जहाँ से आप माल बेचते हैं। दिल्ली में आपने अपने मेन जो है डिस्पैच सिस्टम क्या कर रखा है, दिल्ली में बना रखा है बेटा। दिल्ली देश की धड़कन, ये हमने दिल्ली को ले लिया यहाँ पे, ठीक है। ये आपकी कंपनी है, आपकी कंपनी का नाम है AKPIS, मान के चलो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी। अब AKPIS ने देखा यार अपना काम बहुत बढ़ रहा है, चलो अपन एक ऑफिस और इंदौर में ओपन करते हैं। इंदौर कहाँ पे है? मध्य प्रदेश में, है ना, ये एमपी। लेकिन एमपी में हम खुद के थ्रू काम नहीं करना चाहते। हमने बोला कि यार हम एमपी में एक पर्सन अपना अंडर अपॉइंट करेंगे जो होगा हमारा एजेंट, ठीक है। यहाँ से गुड्स जाएगा, यहाँ से गुड्स जाएगा और जितना भी मध्य प्रदेश है एमपी में जो भी हमारे कस्टमर होंगे उनको सेल होगा। तो AKPIS यहां पर कौन है? कंसाइनर। AKPIS कौन है? कंसाइनर। और ये जो एजेंट का नाम हम लिख लेते हैं, मेरी एक कोचिंग थी इंदौर में किसी जमाने में, उसका नाम था पाथ मेकर। क्या था? इंदौर में थी। नाम समझने के लिए बुक्स का हम समझ रहे। ये भाई साहब किसके बिहाफ पे काम करते हैं? AKPIS के बिहाफ पे काम करते हैं। तो AKPIS के बिहाफ पर ये काम कर रहे हैं, तो ये कौन है? कंसाइनी। बात समझ में आ गई। अभी दोनों ऑर्गेनाइजेशन अलग अलग। पाथ मेकर ने कुछ गुड्स सोल्ड किया, बताइए सेल की एंट्री किसकी बुक्स में होनी चाहिए? आपसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और उसके आंसर आपको देना। अगर पाथ मेकर ने कोई गुड्स सोल्ड किया है तो उसके लिए वो सेल्स नहीं है, सेल्स तो AKPIS ही रिकॉर्ड करेगा, क्योंकि सेल करने की एंट्री कंसाइनी रिकॉर्ड नहीं करता है, हमेशा किसके द्वारा किया जाता है सर? कंसाइनर के द्वारा ही किया जाता है। गुड्स किसके द्वारा, सेल किस, तो सर पाथ मेकर की इनकम क्या होगी? केवल और केवल कमीशन। जो भी कमीशन मिलेगी वही इसकी इनकम है। तो अब सर इसका स्टॉक से क्या लेना देना? स्टॉक से बिल्कुल लेना देना है।
अब आपने जिस दिन फिजिकल स्टॉक काउंट किया दिल्ली में, फिजिकल स्टॉक आप दिल्ली में काउंट करके आते हैं, और कुछ गुड्स आपका दिल्ली में नहीं था, इंदौर में पड़ा था, तो बैलेंस शीट में जो गुड्स आएगा वो दिल्ली वाला आएगा या दिल्ली प्लस इंदौर आएगा? आपसे ये पूछा जा रहा है बिल्कुल सरल भाषा में। तो आप बड़े खुश होके बोलोगे सर दिल्ली प्लस इंदौर। तो हम ये कह सकते हैं कि एग्जामिनर इतनी सरल भाषा में तो नहीं पूछेगा हमसे। क्या वो ऐसे पूछेगा क्या जैसे मैं आपको समझा रहा हूं? नहीं, तो वो आपसे और थोड़ा सा टेक्निकल करके पूछ लेगा। तो अगर आप ऐसा मैं लिख दूं physical count plus stock in hand of consignee, तो आपको कोई दिक्कत है क्या इसमें? कोई दिक्कत है इसमें? वही भाषा को आसानी से भी समझाया जा सकता है और डिफिकल्ट तरीके से किया भी जा सकता है। जैसे आपने वो पिक्चर देखी होगी ना, थ्री इडियट्स, वो मशीन की जो डेफिनेशन बताते हैं, तो वो मशीन की डेफिनेशन ये है और ये हमारी सरल भाषा। इंटरनेशनल कोर्सेज को भी सरल भाषा में अपनी ओन लैंग्वेज में समझाया जा सकता है, टेक्निकल लैंग्वेज को। ऐसा नहीं है ये जो एग्जाम है ये इंग्लिश की एग्जाम नहीं है, इसको पास करने के लिए आपको इंग्लिश जानना जरूरी नहीं है। आपको जो इंग्लिश में बहुत टेक्निकल लैंग्वेज में लिखा उसको आसान भाषा में समझना और उसको अप्लाई करना जरूरी है। जैसे ही आपको समझा कि सर जो बैलेंस शीट में स्टॉक आता है, जो कंसाइनी के पास पड़ा होता है वो भी हमारा ही स्टॉक होता है, और जो हमारे पास फिजिकल पड़ा होता है वो भी हमारे पास। तो ये तो बात समझ में आ गई सर। अब हो सकता है कि एक और हम एग्जांपल ले लेते हैं इसमें, ये हमने एक और बना दिया, इसका कलर चेंज कर देते हैं कि यार हम भी किसी के कंसाइनी हो सकते हैं। हो सकता है कि जैसे हम ग्लैम रिव्यू प्रोवाइडर्स के सीपीएमएम ग्लैम्स की बुक्स देते हैं, अब ग्लैम ने हमको कुछ बुक्स दे रखी कि बोले आपके पास रखो, बिक जाए तो पेमेंट हमें दे देना, सॉफ्टवेयर हम उनके सेल करते हैं सीपीए में। तो हम यहां पर क्या है, कंसाइनी है। तो हमारे पास जो फिजिकल बुक्स आ गई हैं वो हमारे यहां पर तो हमने काउंट कर ली, लेकिन क्या वो हमारी बैलेंस शीट में हमारा स्टॉक है? तो हमें क्या करना चाहिए?
goods held on consignment, तो हम इसको माइनस कर देंगे। बात समझ में आ गई? कब प्लस करना है कब माइनस करना है समझ में आ गया कि रटना पड़ेगा कि सर कहां पे प्लस करना है। सर क्वेश्चन को समझते समय उसकी लैंग्वेज के ऊपर हमें क्या करना है, फोकस। तो ये था कंसाइनर और कंसाइनी का कॉन्सेप्ट। कितनों को ये बात समझ में आ गई पूरी तरीके से कि हाँ sir, goods held in goods stock, stock in the hand of consignee and goods held on consignment, ये लैंग्वेज है, बस समझना इसको बहुत ही आसान है। तो जब इंटरनेशनल कोर्स आप पढ़ते हैं तो वो वहां पर थोड़ी सी डिफिकल्ट लैंग्वेज में लिखा होता है। लैंग्वेज उनके लिए, आपके लिए डिफिकल्ट है, वो कोर्स इंडिया के लिए थोड़ी बनाए गए, वो तो उनके देश के हैं ना, तो वो थोड़ी दिमाग, वो थोड़ी सोच रहे हैं कि आपको कंसाइनमेंट और कंसाइनी और ये हेल्ड वेल्ड आता है कि नहीं आता है, वो तो सिंपल लिख देते हैं। तो हमने गुड्स की बात करी, परचेस तो कंसाइनमेंट में होती ही नहीं है। उसको क्या यहां पर ये परचेस बुक करेगा? नहीं बुक करेगा। जो भी इसके पास गुड्स आएगा, अगर मान के चलिए A K P I S path maker को कोई गुड्स सेंड करता है, यहां पर मैंने सेंड लिखा है, सोल्ड नहीं लिखा है, सोल्ड नहीं लिखा है, मैंने क्या लिखा है, गुड्स सेंड। तो क्या ये पाथ मेकर की परचेस होगी? नहीं सर, ये उनकी परचेस है ही नहीं। अब एक और कॉन्सेप्ट हम पढ़ने जा रहे हैं सर, गुड्स जब किसी को सोल्ड किया जाता है तो उसके साथ में टर्म्स होती है। टर्म्स क्या होती है? एफओबी एट डेस्टिनेशन। मतलब ये जो गुड्स हैं, अगर मान के चलो दो ऑर्गेनाइजेशन, दिल्ली ने, अभी हमारा कंसाइनी नहीं, अभी हमारा मान के चलिए कस्टमर है, हमने बोला दिल्ली से माल हम आपको इंदौर में पहुंचा कर देंगे, ये बीच में ट्रांसपोर्ट है, डीएचएल ट्रांसपोर्ट का नाम मैं लिख देता हूं डीएचएल, ये डीएचएल ट्रांसपोर्ट से हमारी डील होती है। अब आप ये समझो, हमने टर्म्स एंड कंडीशन क्या रखी कि भैया हम तो आपको डेस्टिनेशन मतलब इंदौर माल पहुंचेगा तो वो आपका है, अभी एफओबी का फुल फॉर्म समझ लेंगे, अभी फुल फॉर्म पे ऊपर फोकस नहीं करना है, अभी हमें ये देखना है कि सर अभी कंडीशन क्या है। कंडीशन है डेस्टिनेशन। तो अगर ये माल हमने डीएचएल पे ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ दिसंबर को डिस्पैच किया डीएचएल पे, लेकिन पाथ मेकर के पास थर्ट-, पांच या दस टेंथ जनवरी को पहुंचा, बताइए थर्टी फर्स्ट डेट की बैलेंस शीट में ये स्टॉक किसका होगा, पाथ मेकर का या एके या एकेपीआईएस? तो सर जब आपने कंडीशन बोली डेस्टिनेशन, तो अभी तो डेस्टिनेशन पे नहीं है, अभी तो डीएचएल के पास पड़ा, तो ऑनरशिप ट्रांसफर नहीं हुई है। तो जब कभी भी एफओबी डेस्टिनेशन हो तो जब तक गुड्स रीच नहीं हो जाता, अगर गुड्स इन ट्रांजिट है तो वो गुड्स सेलर का होगा, गुड्स की जो इन्वेंट्री है वो सेलर की होगी या बायर की होगी, जल्दी बता दो बेटा। सर वो सेलर की होगी। और सर अगर कंडीशन होती कि भैया ट्रांसपोर्ट आप बताओ, हम उस ट्रांसपोर्ट पे डाल देते हैं, कब पहुंचेगा हमें कोई मतलब नहीं, पाथ मेकर ने बोला हम तो डीएचएल से डील करते हैं, तो यहां पर कंडीशन हो गई शिपिंग डेस्टिनेशन नहीं है, यहां पर अभी हम डेस्टिनेशन नहीं बोल रहे, शिपिंग पॉइंट बोल रहे हैं, शिपिंग पॉइंट, ये शिपिंग पॉइंट, ये शिपिंग पॉइंट है। तो ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ दिसंबर को गुड्स जैसे ही एकेपीआई इसने सोल्ड कर दिया, माल तो दस जनवरी को पहुंचा है, गुड्स किसका होगा, शिपिंग पॉइंट पे। तो अगर गुड्स इन ट्रांजिट होता है, जीआईटी होता है, तो जो ऑनरशिप होती है, जो स्टॉक की इन्वेंट्री होती है, भले ही वो फिजिकली ना हो, क्या ये माल फिजिकली हमारे पास, दोनों के पास ही नहीं है देखा जाए तो, ये माल अभी तो ये माल रास्ते में देखा जाए तो रास्ते में है कि नहीं है, ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ दिसंबर को डाल दिया ना, तो मेरे पास एकेपीएस के पास फिजिकल है ये तो, तो फिर क्या करें सर, ये किसका हो जाएगा? बात समझ में आ गई? कितनों को पूरा लेक्चर समझ में आ गया?
हम्म, जरा सर्वे करना, हैंड रेस करना। Free on board, FOB means, terminology पे ना जाइए आप, तो डेस्टिनेशन और शिपिंग वर्ड के ऊपर फोकस कीजिए कि सर इस तरीके से हमें क्या करना पड़ेगा, पूरे स्टॉक का वैल्यूएशन। तो मैंने क्या बोला, फिर से समझ लीजिए, चित्र बना के समझा देता हूँ एक बार नया। ये ए के पी आई एस दिल्ली में है और ये पाथ मेकर कहाँ पर है, इंदौर में। तो ए के पी आई एस ने ट्वेंटी फिफ्थ को गुड्स सोल्ड कर दिया, माल इनके पास टेंथ ऑफ जनवरी को पहुँचा है। तो ना तो इनकी फिजिकल इन्वेंट्री में, ना इनकी फिजिकल इन्वेंट्री के, दोनों की फिजिकल इन्वेंट्री में नहीं, लेकिन ये गुड्स किसका कहलाएगा, अगर शिपिंग पॉइंट है तो ये माल तो डीएचएल के पास पड़ा है। DHL is a transport carrier, क्योंकि डीएचएल का काम माल को ले जाना है, उनके पास ओनरशिप कभी भी नहीं आने वाली। ये माल तो ट्रांसपोर्ट, यार आप गुड्स ट्रांसपोर्ट पर डालते तो क्या मालिक ट्रांसपोर्ट हो जाता है? नहीं होता। तो सर क्योंकि शिपिंग पॉइंट पे ही डील हो गई कि भैया आप जैसे ही यहाँ पर डाल दोगे ओनरशिप हमारी, अब डीएचएल वाला हमको दे नहीं तो भी हम आपको पैसा देंगे। तो ये क्या है, डेस्टिनेशन, सॉरी शिपिंग पॉइंट है ना, डेस्टिनेशन अलग, ये क्या है, शिपिंग पॉइंट। तो शिपिंग पॉइंट में जैसे ही गुड्स ट्रांसपोर्ट पे डिलीवर आ, आ जाता है तो गुड्स तो सर 25 दिसंबर को ही हो गया। जब आप अपनी पाथ मेकर अपनी इन्वेंट्री को काउंट करेगा तो वो उसमें गुड्स इन ट्रांजिट को भी क्या कर देगा, ऐड कर देगा। तो डीएचएल का क्यों नहीं है अभिजीत सिन्हा, समझ में आ गया? आपने कोई फर्नीचर अपने दोस्त को भेजना है और आपने किसी ट्रांसपोर्ट पे डाला है तो क्या वो ट्रांसपोर्ट, ट्रांसपोर्ट का हो जाएगा जब तक वो माल उसके पास पड़ा है ट्रांसपोर्ट पे? नहीं ना। तो आज का ये जो लेक्चर था ये स्टॉक को समझने के लिए बेसिक था, मतलब इसमें मैंने तीनों चारों एस्पेक्ट को किया, बहुत ज्यादा डिटेल में है, लेकिन जब हम मेन क्लास समझेंगे उसके पहले इतनी बारीकली माइन्यूटली आपको सारी चीजें क्या होना, होना चाहिए, क्लियर होना चाहिए, क्रिस्टल क्लियर होना चाहिए, तभी जाके आप इंटरनेशनल एग्जाम को क्या कर पाएँगे, पास कर पाएँगे। तो इंटरनेशनल एग्जाम इतनी आसानी से नहीं पास होती है।